आज अखमीरी रोटी के पर्व की पवित्र सभा है।
오늘은 무교절 대성절입니다.
अखमीरी रोटी के पर्व की शुरुआत 3500 साल पहले मूसा के समय में हुई।
무교절은 3,500년 전 모세 우리 하나님께서 이스라엘 백성들이 애굽 땅에서 또 유월절을 지키고 적과 꿀이 흐르는 가나안 땅으로 또 인도하시는 그 과정에 유월절 그 다음 날부터 홍해바다를 건너기까지 그 애굽 땅에 가는 이스라엘 백성들이 고난에 처한 상황 영원토록 위해서 하나님께서 무교절이라는 정해주시게 된 것입니다.
परमेश्वर ने इस पर्व को उन इज़राइलियों की पीड़ा को स्मरण करने के लिए नियुक्त किया, जो मिस्र देश में फसह मनाकर उसके अगले दिन से लाल समुद्र पार करने तक कनान की ओर जाने के मार्ग में, जहाँ दूध और मधु की धाराएँ बहती थी, मिस्री सेना से पीछा किए गए थे।
이것은 이제 신약에서
यह भविष्यवाणी नए नियम में पूरी हुई।
성취된 예수 그리스도께서
आज यीशु मसीह के द्वारा मनाए गए फसह के पर्व का अगला दिन है।
그 다음 바로 오늘이 되겠습니다. 오늘이 무교절 십자가에
3500 साल पहले परमेश्वर ने अखमीरी रोटी के पर्व की भविष्यवाणी के द्वारा पहले से बताया था कि इस दिन मसीह क्रूस पर दुख उठाएँगे।
이미 3,500년 전 절기 예언 그 모든 것을 담아놓은 절기가 바로 오늘 무교절이 되겠습니다. 그래서 이처럼 3,500년 전 이스라엘 백성들이 당했던 그 고난은 결국 유월 무교절날을 통해서 예수 그리스도께서 당하실
इसलिए 3500 साल पहले इज़राइलियों की पीड़ा अखमीरी रोटी के पर्व पर यीशु की पीड़ा को दर्शाती है।
바로 표상하셨고 이스라엘 백성들이 그 일들을 통해서 그리스도의 얼마나 참 고통스러운가를 3,500년 전 역사 속에 하나님께서 절기로 지정하시고 그 절기의 의미 가운데 안내하는 의미를 담아 놓으셨던 것입니다.
3500 साल पहले के इतिहास में इज़राइलियों के अनुभवों के माध्यम से हम समझ सकते हैं कि मसीह की पीड़ा कितनी दर्दनाक थी। परमेश्वर ने इस पर्व को यीशु की पीड़ा को स्मरण करने के लिए स्थापित किया।
그래서 2000년 예수께서 이 땅에 오셔서 바로 무교절의
इस प्रकार 2000 साल पहले यीशु इस धरती पर आकर अखमीरी रोटी के पर्व की भविष्यवाणी को पूरा करने के लिए क्रूस पर चढ़ाए गए और मानव जाति के सब पापों को क्षमा किया।
위해서 십자가에 못 박히시고 우리 인류의 그 모든 죄와 허물들을 다 속해 주시고 그 같은 역사를 또 이루시게 된 날이 무교절이 되겠습니다.
आज अखमीरी रोटी का पर्व है जब इतिहास में यह अनुग्रहपूर्ण घटना हुई।
그래서 무교절에 우리가 희생과 고난이 바로 어디에 있었는가를 다시 한번 가운데 그 고난의 원인은 결국 우리의 죄와 우리의 허물을 인하였다는 이 사실을 오늘 다시 한번 되새겨 보면서 하나님의 속죄와 또 그리스도의 고난에 대한 이 모든 감사와 영광을 돌릴 수 있는 그런 우리 모두가 또 되어야 되겠습니다.
अखमीरी रोटी के इस पर्व पर हमें मसीह की पीड़ा और बलिदान के कारण के बारे में फिर से स्मरण करना चाहिए। हमें समझना चाहिए कि पीड़ा हमारे पापों और अधर्म के कामों के कारण उन्होंने दुख उठाया था। हमें पश्चाताप करना चाहिए और मसीह के सभी बलिदान के लिए परमेश्वर को धन्यवाद और महिमा देनी चाहिए।
예, 하나님 말씀 레위기 24장을 통해서 무교절에 대한 기록을 성경 속에서 한번
आइए हम बाइबल लेव्य व्यवस्था अध्याय तेईस में अखमीरी रोटी के पर्व के बारे में परमेश्वर के वचन पर एक नजर डालें। आयत पाँच देखें। यह लिखा गया है कि पहले महीने के चौदहवें दिन को गोधूली के समय यहोवा का फसह हुआ करे और उसी महीने के पंद्रहवें दिन को यहोवा के लिए अखमीरी रोटी का पर्व हुआ करे।
정월 14일 저녁은 여호와의 유월절이라 이달 15일은 여호와의 무교절이라 이렇게 기록되어 있습니다. 바로 유월절 그 다음 날을 이스라엘 백성들이 홍해 바다를 건널 때까지 당했던 그 수많은 그 괴로운 그 상황들을 출애굽기 24장에서 잠깐 살펴보도록 하겠습니다.
इज़राइलियों ने फसह के अगले दिन से लेकर लाल समुद्र को पार करने तक कई प्रकार के कष्टों का अनुभव किया था। इसके बारे में आइए हम निर्गमन अध्याय चौदह में देखें।
유월절 그 다음 날을 바로 무교절이라고 24장에서 설명하셨고 그 무교절이 행해진 당시에 절기 유래가 예언적인 말씀에 이스라엘 백성들이 유월절 이후 애굽에서 나와서 홍해 바다를 건너기까지 당한 그 고난을 하나님께서 기억하게 하시기 위해서 이날을 무교절로 지정하고 출애굽기
लेव्य व्यवस्था अध्याय तेईस में बताया गया कि फसह का अगला दिन अखमीरी रोटी का पर्व है। अखमीरी रोटी के पर्व की शुरुआत इज़राइलियों की पीड़ा से हुई, जो उन्होंने फसह मनाकर मिस्र से निकलने के बाद से लाल समुद्र को पार करने तक उठाई। परमेश्वर ने उन्हें इस दिन अखमीरी रोटी और कड़वा साग पात खाकर इस पीड़ा को स्मरण करने की आज्ञा दी। निर्गमन अध्याय चौदह आयत पाँच देखें। जब मिस्र के राजा को यह समाचार मिला कि वे लोग भाग गए, तब फिरौन और उसके कर्मचारियों का मन उनके विरुद्ध पलट गया और वे कहने लगे, हमने यह क्या किया कि इज़राइलियों को अपनी दासता से छुटकारा देकर जाने दिया?
혹이 백성에 도망치고 애굽 왕이 바로와 그 신하들이 백성에 대하여 마음이 변하여 우리가 어찌 이같이 하여 이스라엘을 우리를 도망치는고 하고 바로가 곧 그 병력을 갖추고 백성을 데리고 가지고 특별적으로 백성과 애굽의 모든 병력을 갖추니 장관들이 다 거느리니라.
तब उसने अपना रथ जुतवाया और अपनी सेना को संग लिया। उसने 600 अच्छे से अच्छे रथ वरन मिस्र के सब रथ लिए और उन सबों पर सरदार बैठाए।
여호와께서 이처럼 바로의 마음을 하셨으므로 그가 이스라엘 자손의 뒤를 따르니 이스라엘 자손이 담대히 나갔습니다.
और यहोवा ने मिस्र के राजा फिरौन के मन को कठोर कर दिया, इसलिए उसने इज़राइलियों का पीछा किया, परंतु इज़राइली बेखटके निकले चले जाते थे।
애굽 사람들과 바로의 말들 병사들과 장병과 그 군대 그들의 뒤를 따라 바알 스본 맞은편 비하히롯에 그 장막친 데
पर फिरौन के सब घोड़ों और रथों और सवारों समेत मिस्री सेना उनका पीछा करके उनके पास, जो पियाहीरोत के पास बाल सपोन के सामने समुद्र के तट पर डेरे डाले पड़े थे, जा पहुँची। जब फिरौन निकट आया, तब इज़राइलियों ने आँखें उठाकर क्या देखा कि मिस्री हमारा पीछा किए चले आ रहे हैं, और इज़राइली अत्यंत डर गए और चिल्लाकर यहोवा की दोहाई दी।
바로가 가까이 이르매 이스라엘 자손이 눈을 들어본즉 애굽 사람들이 자기 뒤에 이스라엘 자손이 심히 두려워하여 여호와께 부르짖고 그들이 또 모세에게 이르되 애굽의 매장들이 없으며 당신이 우리를 이끌어내 이 광야에서 죽게 하더냐.
और वे मूसा से कहने लगे, क्या मिस्र में कब्रें न थी जो तू हमको वहाँ से मरने के लिए जंगल में ले आया है? तूने हमसे यह क्या किया कि हमको मिस्र से निकाल लाया?
어찌하여 당신이 우리를 애굽에서 이끌어내어 이같이 우리에게 하였느냐. 우리가 애굽에서 당신에게 또 한 말이 이것이 아니더냐.
क्या हम तुझसे मिस्र में यही बात न कहते रहे कि हमें रहने दे
이르기를 버려두라. 우리가 애굽 사람을 섬기는 것이 하지 아니하더냐.
कि हम मिस्रियों की सेवा करें?
애굽 사람을 섬기는 것이 광야에서 죽는 것보다 낫겠노라.
हमारे लिए जंगल में मरने की अपेक्षा मिस्रियों की सेवा करना अच्छा था। मूसा ने लोगों से कहा, डरो मत, खड़े खड़े वह उद्धार का काम देखो जो यहोवा आज तुम्हारे लिए करेगा, क्योंकि जिन मिस्रियों को तुम आज देखते हो उनको फिर कभी न देखोगे।
모세가 백성에게 이르되 너희는 두려워 말고 가만히 서서 여호와께서 오늘날 너희를 위하여 행하시는 구원을 보라. 너희가 오늘 본 애굽 사람을 또다시 영원히 보지 못하리라. 여호와께서 너희를 위하여 싸우시리니 너희는 가만히 있을지니라 하였습니다.
यहोवा आप ही तुम्हारे लिए लड़ेगा, इसलिए तुम चुपचाप रहो।
유월절을 지키고 바로 왕은 이스라엘 백성들을 다 그 노예 생활에서 해 주었습니다.
फसह मनाने के बाद राजा फिरौन ने इज़राइलियों को दासत्व के जीवन से छुड़ाया।
해방을 시켜 주었습니다.
लेकिन उन्हें जाने देने के बाद उसने फिर अपना मन बदल दिया और सेना को उन्हें वापस लाने का आदेश दिया।
뒤에 또 마음이 돌변해 그들을 또 찾아오려는 이와 같은 명령을 받고 애굽의 모든 그 군대들이 이스라엘 백성들의 뒤를 추적을 하게 되니까 이스라엘 백성들은 두려워하게 됩니다.
इजरायली मिस्र की सेना को अपना पीछा करते हुए देखकर डर गए थे।
이래서 홍해가 건너기까지 그들의 마음은 굉장히 참
जब तक इजरायलियों ने लाल सागर को पार नहीं किया, तब तक वे डर और बेचैनी महसूस कर रहे थे।
정말 참 두려워서 어찌할 바를 모르는 그런 상태 속에 놓이게 되는데 이런 모든 어려움과 고난의 이 상황을 오롯이 예수 그리스도의 그 십자가의 희생을 대비하는 장면으로 구약 가운데 보여주시게 된 것입니다.
यह सभी दुख और पीड़ा क्रूस पर यीशु मसीह के बलिदान को दर्शाते हैं। परमेश्वर ने पहले ही इसे पुराने नियम से दिखाया है।
이렇게 무교절을 고난의 절기라고 또 고통과 또 괴로움의 이와 같은 그 절기이기 때문에 그날에는 먹는 음식도 무교병과
इसलिए अखमीरी रोटी के पर्व को दुख का पर्व कहा जाता है। यह दर्द और पीड़ा का पर्व है तो इस दिन परमेश्वर ने इजरायलियों को अखमीरी रोटी और कड़वा साग पात खाने दिया, जो लोगों को पसंद नहीं है।
사람들이 그 입맛에 맞는 어떤 음식이 아니라 고통을 대신하며 그날의 그 고난을 기억하게 하시는 그러한 음식을 또 그런 절기가 바로 오늘 무교절이었습니다.
आज अखमीरी रोटी का पर्व है, जब परमेश्वर ने इजरायलियों को उस दिन के दुख को याद करते हुए वह भोजन खाने दिया जो उन्हें दुख की याद दिलाएगा।
자, 이 예언 그대로 예수 그리스도께서는 유월절을 지키시고 유월절 다음 날인 바로 오늘 이 무교절날 십자가에 못 박히시는 고난의 그 시간을 갖게 되었습니다.
जैसा भविष्यवाणी की गई थी, यीशु मसीह ने फसह का पर्व मनाया और अगले दिन अखमीरी रोटी के पर्व में जो आज है, वह क्रूस पर चढ़ाए जाने की पीड़ा से गुजरे।
마태복음 27장 27절의 말씀 보겠습니다.
आइए हम मत्ती अध्याय 27 आयत 27 का वचन देखें।
이에 총독의 군중들이 예수를 데리고 군장 문으로 들어가 온 군대를 그에게 모으니 그의 옷을 벗기고 입히고 가시 면류관을 이고 그 머리에 씌우고 갈대를 그물로 메어 그 앞에 무릎을 꿇고 희롱하여 가로되 유대인의 왕이여
तब हकीम के सिपाहियों ने यीशु को किले में ले जाकर सारी पलटन उसके चारों ओर इकट्ठी की और उसके कपड़े उतारकर उसे लाल रंग का बागा पहनाया और कांटों का मुकुट गूंथकर उसके सिर पर रखा और उसके दाहिने हाथ में सरकंडा दिया और उसके आगे घुटने टेक कर उसे ठट्टों में उड़ाने लगे और कहा, हे यहूदियों के राजा, नमस्कार। और उस पर थूका और वही सरकंडा लेकर उसके सिर पर मारने लगे।
그에게 침을 뱉고 갈대를 빼앗아 그의 머리에 씌우고 희롱을 다한 후에 포를 벗기고 도로 그의 옷을 십자가에 못 박으려고 끌고 나가니라.
जब वे उसका ठट्टा कर चुके तो वह बागा उस पर से उतारकर फिर उसी के कपड़े उसे पहनाए और क्रूस पर चढ़ाने के लिए ले चले।
나가다가 시몬이라는 구레네 사람을 만나 그를 억지로 가지가 달려 예수의 십자가를 지웠다.
बाहर जाते हुए उन्हें शमौन नामक एक कुरेनी मनुष्य मिला। उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा कि उसका क्रूस उठाकर ले चले। उस स्थान पर जो गुलगुता अर्थात खोपड़ी का स्थान कहलाता है, पहुंचकर उन्होंने पित्त मिलाया हुआ दाखरस उसे पीने को दिया, परंतु उसने चखकर पीना न चाहा।
골고다 티고다라는 곳에 이르러 설계탄 포도주를 예수께 주어 마시게 하려 하였더니 예수께서 맛보시고 마시고자 아니하시더라. 저희가 예수를 십자가에 못 박은 후에 그 옷을 제비 뽑아 가지고 거기 앉아 시키더라.
तब उन्होंने उसे क्रूस पर चढ़ाया और चिट्टियाँ डालकर उसके कपड़े बांट लिए और वहाँ बैठकर उसका पहरा देने लगे और उसका दोष पत्र उसके सिर के ऊपर लगाया कि यह यहूदियों का राजा यीशु है।
그 위에 이는 내용을 예수라 쓴 책에 붙였더라. 이때 예수와 함께 강도 둘이 십자가에 못 박히고 하나는 왼편에 하나는 좌편에 있더라.
तब उसके साथ दो डाकू, एक दाहिने और एक बाएँ क्रूसों पर चढ़ाए गए।
지나가는 자들은 자기 머리를 흔들며 예수를 모욕하여 가로되 성전을 헐고 사흘에 짓는 자여 네가 만일 하나님의 아들이거든 자기를 구원하고 십자가에 내려올지니라.
आने जाने वाले सिर हिला हिला कर उसकी निंदा करते थे और यह कहते थे, हे मंदिर के ढाने वाले और तीन दिन में बनाने वाले, अपने आप को तो बचा। यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो क्रूस पर से उतर आ। इसी रीति से प्रधान याजक भी शास्त्रियों और पुरनियों समेत ठट्टा कर करके कहते थे, इसने औरों को बचाया और अपने आप को नहीं बचा सकता।
그와 같이 대제사장들도 서기관들과 장로들과 함께 희롱하여 가로되 저가 남을 구원하였으되 자기는 구원할 수 없도다. 저가 이스라엘의 왕이라 지금 십자가에 내려올지어다.
यह तो इज़राइल का राजा है। अब क्रूस पर से उतर आए तो हम उस पर विश्वास करें।
그러면 우리가 믿으리라.
उसने परमेश्वर पर भरोसा रखा है।
저가 하나님을 신뢰하나니 하나님이 이제 기뻐하시면 이제 구원하실지니 내 말이 나는 하나님의 아들이라 하였노라 하고 함께 십자가에 못 박힌 강도들도 이와 같이
यदि वह इसको चाहता है तो अब इसे छुड़ा ले, क्योंकि इसने कहा था, मैं परमेश्वर का पुत्र हूँ। इसी प्रकार डाकू भी जो उसके साथ क्रूसों पर चढ़ाए गए थे, उसकी निंदा करते थे।
제2시부터 온 땅에 어둠이 임하더니 제9시까지 계속하더라.
दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक उस सारे देश में अंधेरा छाया रहा। तीसरे पहर के निकट यीशु ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा, एली एली लामा शबक्तिनी, अर्थात हे मेरे परमेश्वर, हे मेरे परमेश्वर, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया?
제9시 즈음에 예수께서 크게 소리질러 가라사대 엘리 라마 사박다니 하시니 이는 나의 하나님 나의 하나님 어찌하여 나를 버리셨나이까 하시라. 거기서 그 자리에 어떤 이들이 듣고 가로되 이 사람이 엘리야를 부른다 하시고 그 중에 한 사람이 달려가 해유를 가지고 실포에 물을 담게 하여 갈대에 대어 마시니라.
जो वहाँ खड़े थे उनमें से कितनों ने यह सुनकर कहा, वह तो एलिया को पुकारता है। उनमें से एक तुरंत दौड़ा और स्पंज लेकर सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया। औरों ने कहा, रह जाओ, देखे एलिया उसे बचाने आता है कि नहीं।
그 남은 사람들이 가로되 놔두어라. 엘리야가 와서 저를 구원하나 보자.
तब यीशु ने फिर बड़े शब्द से चिल्लाकर प्राण छोड़ दिए।
예수께서 크게 부르짖으시고 영혼이 떠나시고 했습니다. 예, 그날 바로 오늘이 되겠습니다.
वह दिन आज है।
오후 3시에 바로 그 시간 예수님께서 제9시가 되겠죠.
दोपहर तीन बजे उन दिनों में तीसरा पहर था।
예, 제9시 십자가에 운명하신 그 시간까지 참으로 많은 괴로움과 또 고난 속에 지나가 또 많은 사람들의 조롱과 희롱과 또 침묵한 것, 또 갈대로 치는 것과 온갖 그 피난물들에 의해서 조롱과 희롱을 당하시는 이런 수욕 가운데서도
तीसरे पहर क्रूस पर मर जाने तक यीशु इतने कष्टों और पीड़ा से गुजरे। बहुत से लोगों द्वारा उनका मजाक उड़ाया गया, उन पर थूका गया और एक सरकंडा से मारा गया था। सृष्ट जीवों के द्वारा तिरस्कार किए जाने के अपमानजनक क्षण में भी उन्होंने अपनी संतानों के उद्धार के लिए सब कुछ सहन किया।
자녀들의 그 구원을 위해서 이 모든 일을 묵묵히 또 참으셔서 그리스도의 그 희생 이 알 수가 있습니다.
इन सब बातों के द्वारा जिनसे वह गुजरे, हम मसीह के बलिदान को देख सकते हैं।
예. 오늘 유월절을 통해서 구약의 그 절기로서만 여길 것이 아니라 신약의 그리스도께서 당하실 이와 같은 그 아픔과 괴로움과 또 고통과 그 수난들 우리도 우리 마음 몸 가운데 그리스도의 흔적을 다 지닐 수 있는 십자가의 그 고난의 흔적을 가질 수 있는 우리 모두가 되어야 되겠습니다.
हमें इस अखमीरी रोटी के पर्व को केवल पुराने नियम के पर्व के रूप में नहीं मानना चाहिए। नए नियम में मसीह दर्द, पीड़ा और कठिनाइयों से गुजरे। हमें भी अपने मन और देह में मसीह के दागों को ले लेना चाहिए और क्रूस पर उनकी पीड़ा के दागों को ले लेना चाहिए।
우리 갈라디아서 6장 17절의 말씀
आइए हम गलातियों अध्याय छह आयत सत्रह देखें। आगे को कोई मुझे दुख न दे, क्योंकि मैं यीशु के दागों को अपनी देह में लिए फिरता हूं।
이후로는 누구든지 나를 괴롭게 말라. 내가 내 몸에 예수의 흔적을 지느노라 했습니다. 예, 우리도 그리스도의 십자가의 흔적을 다 갖고서 그리스도의 길을 따를 수 있는 우리 시온의 모든 자녀들이 다 되셔야 되겠습니다.
हमें भी ऐसी सिय्योन की संतान बनना चाहिए जो क्रूस के दागों को लेकर मसीह के मार्ग पर चलती है।
예, 아버지께서 2000년 전 이 땅에 오셔서 오직 하늘에서 내려진 죄를 지어서 자손을 구원하기 위해서 그 같은 삶을 사셨기 때문에 사도 바울도 자신의 몸에 예수의 이와 같은 고난의 흔적을 지녔다는 것입니다.
जब हमारे पिता 2000 साल पहले इस धरती पर आए थे तो उन्होंने केवल अपनी संतानों के उद्धार के लिए जिन्हें स्वर्ग में पाप करने के परिणाम स्वरूप इस पृथ्वी पर गिरा दिया गया था, कष्ट झेलने का जीवन जिया। इसलिए प्रेरित पौलुस ने कहा कि वह भी यीशु के दागों को अपनी देह में लिए फिरता है।
우리도 우리 몸에 하나님의 이와 같은 고난의 흔적을 다 가질 수 있는 우리 모두가 다 되셔야 되겠습니다.
हमें भी अपनी देह में यीशु के दुख के दागों को लिए फिरना चाहिए।
2차 세계대전이 끝난 영국 군대가 고국으로 전부 귀향을 했습니다.
द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होने के बाद सभी ब्रिटिश सैनिक अपने देश लौट आए।
고향으로 돌아오게 될 때 일어나자마자 그 거리들이 많은 사람들이 돌아온 영국 군대를 환영하기 위해서 시민들과 상하 양 의원들 또 왕까지도 전부 나와서 그들을 맞이할 준비를 하고 있었습니다.
जब सैनिक अपने घर वापस आए तो सभी नागरिक और राज्यसभा व लोकसभा के सदस्य और यहाँ तक कि राजा भी उनका स्वागत करने के लिए सुबह जल्दी सड़कों पर निकल आए।
왕이 이제 마련된 자리에 앉아 양쪽 시민들이 서서 군대를 크게 환호를 하고 있었습니다.
राजा और दोनों सभा के सदस्य अपनी निर्धारित सीटों पर बैठे थे और नागरिक सड़क के दोनों ओर खड़े थे और एक बड़ी जय जयकार कर रहे थे।
왕이 이제 자리에 그 군대들이 이제 그 가두 행진을 시작을 했습니다.
जैसा कि राजा बैठा था, सभी सैनिकों ने सड़क पर मार्च शुरू किया।
맨 처음 육군이
सबसे पहले सेना दिखाई दी, फिर नौसेना
그 다음 해군이 등장하고 그 다음 또 등장했습니다.
और फिर वायुसेना दिखाई दी। जब उन्होंने सड़क पर मार्च किया तो कई नागरिकों ने जोरदार जय जयकार के साथ खूब तालियाँ बजाई।
가두 행진을 하게 될 때 연두에 많은 시민들이 환호와 박수갈채를 보냈습니다. 물론 의원들도 굉장히 또
बेशक दोनों सभा के सदस्यों ने जयकार किया और राजा ने भी युद्ध में उनके परिश्रम से प्रभावित होकर तालियाँ बजाई।
그들의 그 전쟁에서 그 노고에 의해서 굉장히 참 만족하며 박수를 계속 그 사병들이 시가 하는데 맨 뒤에 부대의 이제 등장을 했습니다.
कई अलग अलग सैनिकों ने मार्च करना जारी रखा और सबसे पीछे से सैनिकों का एक दल आया।
그 부대를 보고 의원들도 자리에서 일어나고 또 자리에서 모든 다 기립해서 마지막에 오는 그 부대를 아주 대대적으로 앞에 있는 어떤 그 부대보다 더 열렬하게 뜨겁게 환영을 하는 것입니다.
उस सेना दल को देखकर सभी सांसद अपनी सीट से उठे और राजा भी अपनी सीट से उठ खड़े हुए और सभी नागरिकों ने अपने सामने से गुजर गए किसी भी अन्य सेना दल की तुलना में उस सेना दल का सबसे अधिक गर्मजोशी से स्वागत किया।
이 보니까
यह उन घायल सैनिकों का दल था जिन्होंने युद्ध के दौरान अपने पैर,
그 부대는 전쟁에서 다리 한쪽, 한쪽, 눈 한쪽 이런 것을 다 잃은 병사들로 구성되어 있었던 그런 부대였습니다.
अपनी बाहें या यहाँ तक कि अपनी आँखें खो दी थी।
그 부대를 모든 시민들은 함께 왕까지도 보좌에서 일어나서 그들을 기립 자세로서 열렬하게 환영을 했습니다.
उन सेना दल को देखकर सभी नागरिकों और राजा ने भी खड़े होकर उनका उत्साहपूर्वक स्वागत किया।
우리가
जब हम पर मसीह के दाग है और हम इस पृथ्वी पर अपना सभी समय केवल सुसमाचार के कार्य के लिए बिताते हैं
이런 어떤 시간을 복음을 위해서 이와 같이 다 심령의 흔적이 부러져 나갈 수도 있습니다.
तो हमारी आत्मा में कुछ चोट लग सकती है।
그러나 마지막 영원한 천국에
लेकिन आखिरी समय में जब हम अनंत स्वर्ग में प्रवेश करते हैं तो सबसे बड़ा जयकार किसे मिलेगा?
하늘의 수많은 천천만만의
जब हजारों स्वर्गदूत आखिरी स्वर्गीय सेना के लिए जो इस पृथ्वी पर अपना आत्मिक युद्ध पूरा करके आई है, जयकार करते हैं तो किसका सबसे बड़ा स्वागत किया जाएगा?
이 땅에 영적인 쟁투를 벌이고 마지막 부대에 대해서 영접하고 어떤 사람이 영접을 받을 수 있겠는가를 우리 다시 한번 생각해 봐야 될 필요가 있지 않겠습니까?
हमें इसके बारे में सोचने की जरूरत है।
바울은 40여 한 강한 면을 소리 없이 그렇게 맡기도 하고 때로는 때로는 이런 아픈 가운데서도 영적인 어떤 수많은 희생을 했습니다.
प्रेरित पौलुस ने कई बार उनतालीस उनतालीस कोड़े खाए, कभी-कभी बेते खाई, कभी-कभी उस पर पतराव किया गया। इन सभी चोटों के बावजूद उसने आत्मिक युद्ध के लिए अनगिनत बलिदान किया। कुछ घायल सैनिकों ने अपना एक पैर खो दिया, कुछ ने अपनी बाहें या आंखें खो दी।
부상자들은 한쪽 다리를 잃은 사람도 있고 눈을 잃은 사람도 있고 여러 가지 어떤 전쟁의 후유증으로 말미암아 정상적이지 못한 몸을 가지고 다 고향으로 돌아왔습니다.
युद्ध के कारण अपंग होकर वे सभी घर लौट आए।
그때 가장 열렬하게 부대가 그런 부상자들이 모여 그 부대였다고 합니다.
हालांकि जिस सेना दल का सबसे बड़ा स्वागत किया गया वह था घायल सैनिकों का दल।
오늘날 영적 상태도 이와 다르지 않을 것입니다.
आत्मिक रूप में भी ऐसा ही होगा।
그래서 사도 바울은 자신의 목숨에 뭘 가졌다고 했습니까?
इसलिए प्रेरित पौलुस ने क्या कहा कि उसकी देह में क्या था? उसने कहा कि उसकी देह में यीशु के दाग है।
예수의 흔적을 물론 편안하게 모두가 다 다치지 않고 평안한 어떤 그 모습으로 복음을 괜찮습니다.
बेशक सब लोगों को किसी चोट लगे बिना आराम से सुसमाचार का कार्य करना भी ठीक है। किसी को चोट लगे बिना और युद्ध से जीतकर सुरक्षित रूप से वापस आना हर कोई चाहता है।
한 사람도 다치지 않고 전쟁에서 승리하고 모두가 무사히 돌아오고 누구나가 다 바랄 그러나 국가와 자신을 위해서 영적인 하나님 나라를 위해서 이런 영적인 부상을 당하고 돌아온 이들에게 있어서는 하늘나라에서 더 하나님께서 크게
लेकिन मैं विश्वास करता हूं कि परमेश्वर उन लोगों के लिए अधिक प्रशंसा और अधिक आशीर्वाद देंगे जो हमारे अनंत स्वर्ग के राज्य के लिए और सुसमाचार के लिए आत्मिक रूप से घायल हुए हैं।
복 주시리라고 믿습니다. 네. 오늘의 현재 그 어떤 안전방역, 평안하고 안전한 어떤 그런 하루가 우리에게 있어서 축복된 하루가 복음을 위해서 하나님을 위해서 내 몸에 그리스도의 예수의 흔적을 가졌다라고 하는 그런 어떤 고난의 흔적을 또 더 많이 이렇게 또 할 수 있는 그런 믿음의 마음을 가지고 사마리아 땅까지 은혜로운 복음을 할 수 있는 복음을 있습니다.
आज की सुरक्षा और आराम हमारे लिए एक आशीष नहीं है, लेकिन इसके बजाय हमें अपने ऊपर होने वाले कष्टों के दागों को और अधिक लेने में सक्षम होना चाहिए, ताकि हम यह कह सकें, मैंने सुसमाचार और परमेश्वर के लिए अपनी देह में मसीह यीशु के दागों को ले लिया हो। मुझे आशा है कि हम इस तरह के विश्वास और मानसिकता के साथ सामरिया में और पृथ्वी की छोर तक सुसमाचार का प्रचार करें।
그저 내 혼자 편안하고 안전하고 남에게 듣기 싫은 소리 듣지 않고 가만히만 있어 아무런 어떤 괴로움도 없고 고통도 없고
यदि हम केवल आराम और सुरक्षा का आनंद लेना चाहे और दूसरों से कोई अप्रिय शब्द सुनना न चाहते हुए कुछ काम न करे, तो कोई दर्द और पीड़ा नहीं होगी। लेकिन केवल एक आत्मा को बचाने की कोशिश करते समय हजारों आत्मिक लड़ाई और दसियों हजार बातें होती है।
그러나 한 영혼이라도 구원하려고 애쓰는 속에서 수많은 영적인 수만 가지 어떤 일들이 벌어질 수밖에 없습니다.
यदि आपको इससे चोट लग जाती है तो इसे स्वर्ग के राज्य में हमेशा के लिए खूबसूरती से याद किया जाएगा और यह कभी गायब नहीं होगी, लेकिन स्वर्ग की महिमा के रूप में रहेगी।
그래서 여러분 이 상처는 하늘나라에서 영원히 아름답게 기억될 것이고 영원히 없어지지 아니할 하늘의 그 영예로서
मसीहा इस धरती पर मानव जाति को बचाने के लिए आकर महान बलिदान और क्रूस पर भयानक दर्द से गुजरे।
그리스도께서 인류를 구원하기 위해서 오셔서 십자가의 크나큰 희생과 십자가의 그 크나큰 아픔을 다 겪으셨습니다. 우리 또한 예수의 핏자를 갖고서 마지막에 사마리아 땅끝까지 은혜롭게 전할 수 있는 그런 생각을 갖고 새로운 결심을 가질 수 있는 그런 계절이 되기를 좋겠습니다.
आइए हम यीशु के दागों को लेकर सामरिया और पृथ्वी की छोर तक सुसमाचार का प्रचार करें। मुझे आशा है कि इस अखमीरी रोटी के पर्व के माध्यम से हम सभी इस तरह का नया संकल्प लें।
예, 그런 의미에서 이 계절은 예수님께서 잠시 시간이지만 금식이라는 고난의 시간 우리에게 허락해 주는 이 장면 하나만
इस अखमीरी रोटी के पर्व पर भले ही यह कम समय हो, यीशु ने हमें उपवास के माध्यम से पीड़ा के समय में भाग लेने की अनुमति दी। आइए इस बारे में एक और आयत खोजें। मरकुस अध्याय दो आयत अठारह।
마가복음 2장 18절 말씀 보겠습니다. 요한의 제자들과 바리새인들이 금식하고 있는지라.
यूहन्ना के चेले और फरीसी उपवास करते थे, अतः उन्होंने आकर उससे यह कहा, यूहन्ना के चेले और फरीसियों के चेले क्यों उपवास रखते हैं, परंतु तेरे चेले उपवास नहीं रखते?
예수께 와서 말하되 요한의 제자들과 바리새인의 제자들은 금식하는데 어찌하여 당신의 제자들은 금식하지 아니하나이까? 예수께서 그들에게 이르시되 혼인잔치 손님과 신랑과 함께 있을 때 금식할 수 있느냐?
यीशु ने उनसे कहा, जब तक दूल्हा बरातियों के साथ रहता है क्या वे उपवास कर सकते हैं? अतः जब तक दूल्हा उनके साथ है तब तक वे उपवास नहीं कर सकते, परंतु वे दिन आएँगे जब दूल्हा उनसे अलग किया जाएगा, उस समय वे उपवास करेंगे।
신랑과 함께 있을 동안에는 금식할 수 없느냐? 그러나 신랑을 빼앗길 날이 이르니 그날에는 금식할 것이니라 했습니다. 여기서 말하는 신랑을 빼앗길 날이라고 하는 이 의미는 예수께서 십자가에 못 박히신 그날을 가르쳐서 주신 말씀이 되겠습니다.
यह वचन वे दिन आएँगे जब दूल्हा उनसे अलग किया जाएगा, उस दिन को दर्शाता है जब यीशु क्रूस पर चढ़ाए जाएँगे। वे दिन आएँगे जब दूल्हा उनसे अलग किया जाएगा, उस समय वे उपवास करेंगे।
신랑을 빼앗길 그날에는 금식하라고 이렇게 깨우쳤습니다.
यीशु ने हमें इस तरह से जगाया। इस शिक्षण के अनुसार हम दोपहर तीन बजे तक, जो यीशु के क्रूस पर मरने का समय है, उपवास करते हुए इस अखमीरी रोटी का पर्व मना रहे हैं, ताकि हम मसीह के दुख को याद कर सके और स्मरण कर सके।
이 가르침을 따라서 오늘 십자가에 못 박히신 바로 그 시간을 따라서 오후 3시까지 모두가 또 금식을 하며 그리스도의 그 수난을 기억하고 또 기념하는 그런 교절에 오늘 되는 것입니다. 이런 모든 예언을 따라서 2020년도에는 아버지 걸어가신 길, 어머니 걸어가신 길을 우리에게 또 주님께서 이런 전 세계 모든 시온의 자녀들을 찾아가지고 구원 주는 일 결과 성을 다 이루는 우리 시온 가족들이 다 되어 주시기를 부탁드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
इन सभी भविष्यवाणियों के अनुसार इस वर्ष 2020 में आइए हम उस मार्ग पर चले जिस पर हमारे पिता और माता चले और ऐसे सिय्योन के लोग बने जो पूरी दुनिया में सभी खोई हुई सिय्योन के संतानों को खोजकर उद्धार की ओर अगुवाई करने के लिए बहुत प्रयास करते हैं। इससे मैं आज का उपदेश समाप्त करना चाहूंगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
감사합니다.